To oxidize C C pi bonds in alkene and alkyne. Potassium permanganate जो होता है वो काफ़ी पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है और ये क्या करता है, कार्बन कार्बन पाई बॉन्ड को ऑक्सीडाइज करता है अल्कीन में भी और अल्काइन में भी। अल्काइन के केस में विसिनल डाइकार्बोनाइल का फॉर्मेशन होता है अगर हम परमैंगनेट को न्यूट्रल कंडीशन में या फिर स्लाइटली अल्कलाइन कंडीशन में यूज करें तो। और अगर हॉट और एसिडिक या हॉट और बेसिक कंडीशन में अल्काइन को जब हम लोग यूज करेंगे तो हमें कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है। दो कंडीशन रिएक्शन कंडीशन है जिसमें हमें डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट मिल रहे हैं। और ये जो है KMnO4 का रिएक्शन अल्कीन या अल्काइन से हम लोग कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड और कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड के प्रेजेंस के लिए भी करते हैं, डिटेक्शन के लिए भी करते हैं। तो ये एक टेस्ट भी है। बेयर्स रिएजेंट का यूज हम लोग करते हैं अल्कीन के प्रेजेंस है कि नहीं या फिर अल्काइन प्रेजेंट है कि नहीं, वो क्या होता है one percent dilute cold alkaline KMnO4 होता है जिसे हम लोग बेयर्स रिएजेंट भी करते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, जब हम लोग बेयर्स रिएजेंट को लेते हैं और अल्काइन से रिएक्ट कराते हैं तो सिन एडिशन होता है और सिन हाइड्रोक्सिलेशन होता है, यानी कि OH ग्रुप का एडिशन होता है। एक पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा तो टू OH ग्रुप ऐड होगा, यहाँ पे टू पाई बॉन्ड है इसलिए फोर OH ग्रुप जो है ऐड होते हैं। अगर हम लोग पर्पल बेंजीन जो है उसका यूज करें तो चूंकि ये फेज ट्रांसफर कैटलिस्ट है, यानी कि यहाँ पोलर मीडियम पर ये प्रोवाइड कराता है, तो यही रिएक्शन जो है और काफ़ी अच्छे से हाई यील्ड में हमें मिलता है। हम लोग कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। हमने इथाइन लिया और उसका रिएक्शन करा दिया किससे, KMnO4 के साथ, इन वन परसेंट अल्कलाइन KMnO4 का कराया है, तो क्या होगा, फोर ओ एच ग्रुप जो है वो ऐड हो जाएगा। और लेकिन यहाँ पे फोर ओ एच ग्रुप जब ऐड होता है तो ये जो मॉलिक्यूल हमें मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल होता है। तो ये अपने ऐसे क्या करता है कि H2O का रिमूवल करता है, यहाँ से एक H2O और यहाँ से एक H2O जो है वो क्या हो जाता है, वो रिमूव हो जाता है। तो हमें ग्लाइक्सल यानी कि एक विसिनल डाइकार्बोनाइल हमें मिलता है। विसिनल डाइकार्बोनाइल क्यों? क्योंकि बगल बगल वाले ही कार्बन पे डबल बॉन्ड के साथ ओ प्रेजेंट है। सी you group को हम लोग क्या कहते हैं, कार्बोनाइल ग्रुप कहते हैं, और बगल में एकदम प्रेजेंट है इसलिए इसे क्या कहेंगे, विसिनल कहेंगे। एडजेसेंट है इसलिए क्या है, विसिनल डाइकार्बोनाइल ग्रुप है। यहाँ पे इसका हम लोग क्या नाम देते हैं, ग्लाइक्सल। और अगर इसका हम लोग आईयूपैक नोमेनक्लेचर करें तो इसे क्या बोलेंगे, वन टू इथेन डाइओन। और फिर अगर इस चूंकि केएमएनओ एक्सेस में प्रेजेंट है तो फिर इसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा यहाँ पे और हमें ऑक्जेलिक एसिड मिले। वहां पे हुआ था वैसे ही यहाँ भी क्या होगा कि फोर ओ एच ग्रुप जो है वो ऐड हो गया। अब चूंकि ये काफ़ी अनस्टेबल है, ये काफ़ी अनस्टेबल है तो यहाँ से क्या होगा, एक H2O और यहाँ से एक H2O minus two H two O हो जाएगा, हमें विसिनल डाइकार्बोनाइल मिलेगा। ठीक है, जो क्या होगा, टू थ्री ब्यूटा डाइऑन। अगर हम लोग टर्मिनल अल्काइन ले या फिर हम लोग इंटरनल अल्काइन ले, हर केस में क्या होगा, अगर हम लोग वन परसेंट अल्कलाइन के एमएनओ के फोर के साथ अल्काइन का रिएक्शन करा रहे हैं तो हमें विसिनल डाइकार्बोनाइल ही मिलेगा। अगर अब नेक्स्ट जो कंडीशन, रिएक्शन कंडीशन है, हमने उसको चेंज कर दिया, hot and conc acidic K M N O four लिया और वहाँ पे क्या होता है कि अगर इसके साथ हम लोग रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ पे ऑक्सीडेटिव क्लीवेज हो जाता है। इन किसके प्रेजेंस में, के एम एन ओ फोर अगर ले और हम लोग एसिडिक या बेसिक कंडीशन में हीट भी यहाँ पे दें तो, और कार्बोक्सिलिक एसिड फॉर्म होता है। कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड या कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड जहाँ पे रहता है वहीं से क्या होता है, ब्रेक कर जाता है मॉलिक्यूल। जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया है, एक इंटरनल अल्काइन लिया है, एक इंटरनल अल्काइन लिया और इसका रिएक्शन करा दिया के एम एन ओ फोर के साथ और इन एसिडिक कंडीशन और इसको हीट किया। तो यहाँ से क्या हुआ, ये का, ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड जहाँ पे था वहीं से ये क्या होगा, ये ब्रेक कर जाएगा, यहाँ से ये ब्रेक कर जाएगा, क्लीवेज हो जाएगा और हमें दो तरह का कार्बोक्सिलिक, जिस जहाँ से हम ब्रेक करेंगे उसी पे हम क्या करेंगे, एक ऑक्सीजन और एक OH ग्रुप ऐड कर देंगे। इस साइड भी यही करेंगे, एक ऑक्सीजन और एक OH ग्रुप ऐड कर देंगे। इस तरह से हमें क्या मिलेगा, हमें दो डिफरेंट कार्बोक्सिलिक एसिड मिल जाएगा। जिस तरह का हमें वहाँ पे अल्काइल ग्रुप अटैच रहेगा कार्बन के साथ, उस तरह का हमें कार्बोक्सिलिक एसिड मिल जाएगा। ये कब हुआ, अगर इंटरनल जो था, ये जो हमारा अल्काइन जो था इंटरनल था तब। लेकिन टर्मिनल के केस में क्या होगा कि एक कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा, सेम उसी तरह से होगा कि यहाँ पे क्या होगा, कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड जो है वो ब्रेक कर जाएगा और हमें एक यहाँ पे ऐड कर देना है ओ एंड सेकेंड क्या ऐड कर देना है OH। और यहाँ पे क्या होगा, सेकेंड जो हमें इन टर्मिनल के केस में एक तो हमें मिल जाएगा एसिड और दूसरा जो होगा वो चूंकि देखिए सी एच ग्रुप है सिर्फ, तो यहाँ पे हमें एसिड ना मिलके क्या हो जाएगा, सी ओ टू जो होता है गैस मिलता है जो कि इवॉल्व करता है। यहाँ पे कुछ हम लोग मैकेनिज्म देखते हैं कि पहला कैसे हुआ था। पहले केस में हम लोगों ने क्या किया था, ऑक्सीडेशन में के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करा दिया था in presence of some one percent dilute K M N O four लिया था हम लोगों ने। तो यहाँ पे हमने एक सिमेट्रिकल अल्काइन लिया है क्या होगा यहाँ पे, एक यहाँ पे OH, एक पाई बॉन्ड ब्रेक किया, एक पाई बॉन्ड ब्रेक किया और यहाँ पे OH आ जाएगा और यहाँ पे OH आ जाएगा। नेक्स्ट क्या होगा, यहाँ पर भी OH आ जाएगा, दूसरा पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा और यहाँ पर भी OH आ जाएगा, यानी कि फोर OH ग्रुप जो है यहाँ पे ऐड हो जाएगा। लेकिन ये जो होगा ये काफी अनस्टेबल ग्रुप होगा, तो यहाँ से हम क्या होगा H2O remove हो जाएगा। टू H2O remove होके हमें क्या होगा, विसिनल डाइकार्बोनाइल मिलेगा। अब अगर हम लोग यहाँ तक तो हमने पहले भी देखा था, सेम ही है जैसा कि पहले रिएक्शन में हम लोगों ने देखा था जब डाइल्यूट का यूज किया था तब। अब यहाँ पे चूंकि हीट हम देंगे तो ये चूंकि अनस्टेबल होता है बेसिक या एसिडिक कंडीशन में, तो ये यहाँ से ब्रेक कर जाएगा। अब ब्रेक करके यहाँ पे दोनों तरफ में ऑक्सीजन आके ऐड हो जाएगा और हमारे पास सॉल्यूशन में चूंकि K M N O four present ही है तो K plus और M N O four minus के रूप में प्रेजेंट रहेगा, तो ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए, ऑक्सीजन के प्लस चार्ज को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे K plus जो है आके अटैच हो जाएगा ताकि ये स्टेबल हो जाए। अब चूंकि एसिडिक कंडीशन लिए हैं तो H plus भी काफ़ी ज़्यादा है, तो वो H आके यहाँ पे ऐड हो जाएगा और एसिड का फॉर्मेशन करेगा। अब, अब अगर हम लोगों ने यहाँ पे चूंकि सिमेट्रिकल अल्काइन लिया था, दोनों तरफ सेम ही था कट करने के बाद, दो, तो हमें एक ही तरह का एसिड मिलेगा। और अगर हम अनसिमेट्रिकल अल्काइन लेंगे तो उस केस में हमें डिफरेंट तरह का कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। सेम अगर सिमेट्रिकल अल्काइन है तो सेम कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा और अनसिमेट्रिकल अगर अल्काइन है तो डिफरेंट कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। जैसे इस केस में हम लोग देखते हैं कि एक तरफ मिथाइल ग्रुप अटैच है और एक तरफ इथाइल ग्रुप अटैच है। तो सबसे पहले हम लोगों ने अगर के एम एन ओ फोर के साथ इसका रिएक्शन कराएंगे तो four O H group add होगा और उसके बाद वहां से two H two O minus होगा और बा-, इसमें बाद हमें विसिनल कार्बोनाइल ग्रुप मिलेगा लास्टली, यहाँ तक हम लोग जान रहे हैं। और ये विसिनल कर, जब कार्बोनाइल ग्रुप जो है ये फॉर्म कर जाएगा तो एसिडिक कंडीशन में, हीटिंग कंडीशन में या बेस प्रेजेंट रहे हीट करें तो दोनों ही कंडीशन में ये क्या करता है, यहाँ पे ऑक्सीडेटिव क्लीवेज हो जाता है, ये टूट जाता है यहाँ का बॉन्ड और यहाँ एक O minus आके जुट जाएगा। फिर चूंकि एसिड प्रेजेंट है, H plus present है मिक्सचर में, तो वो यहाँ पे आके दोनों तरफ आके H add हो जाएगा और ये बैलेंस कर देगा इसको। तो देखिए एक तरफ C H three C O H बना और दूसरी तरफ C two H five C O H बना, यानी कि डिफरेंट तरह के हमें एसिड मिलेंगे। चूंकि जब हम लोगों ने डाइकार्बोनाइल को ब्रेक किया तो देखा डिफरेंट तरह के हमें एसीटेट मिल रहे थे, तो चूंकि उसके बाद इसलिए हमें डिफरेंट तरह का एसिड मिलेगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन।